Welcome to my channel RKunduStudy. Please touch the bell, then all. You can get this after touch the subscribe. इस वीडियो में हम शेयर करेंगे unseen poem in Hindi for class 5। Class 5 के लिए एक Hindi Unseen Poem है और पीछे वाला वीडियो में हम बताए थे एक क्वेश्चन पेपर में कैसे दो दो Unseen Passage मतलब दो अपठित गद्यांश और एक Unseen Poem आता है, इसको जल्दी जल्दी कैसे solve करना है। ये फर्स्ट वाला जो वीडियो है उसमें हम बताए थे अपठित गद्यांश को कैसे जल्दी solve करना है और इस वीडियो में हम बताएंगे ये पद्यांश और एक गद्यांश भी है, इसको हम कैसे solve करेंगे ये बताएंगे। पद्यांश है, डुबकिया सिंधु में गोताखोर लगाता है, जाकर खाली हाथ लौट आता है। मिलने न सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दूना नहीं होगा, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वाले की हाथ नहीं होगा, हार नहीं होती। यह है पद्यांश। अब क्वेश्चन क्या है, समुद्र में मोती की खोज कौन करता है? आंसर होगा कौन करता है, गोताखोर। तो समुद्र में मोती की खोज, उसके बाद कौन का जगह में लिखना है, गोताखोर करता है। ओनली गोताखोर क्वेश्चन में, पैराग्राफ में, पोएम में से लिखना है। गोताखोर, फिर इसका जगह में लिखना है, ये नहीं लिखना है। फिर गोताखोर फिर करता है, फिर पूर्ण विराम लगाना है। क्वेश्चन मार्क गलती से बच्चा लगा देते हैं लेकिन नहीं लगाना है, आंसर में पूर्ण विराम लगेगा, मतलब ये, ये साइन पूर्ण विराम। आंसर को इस टाइप से लिखना है। क उत्तर, समुद्र में मोती की खोज गोताखोर करता है, फिर पूर्ण विराम। फिर दूसरा क्वेश्चन क्या है, इस पद्यांश के कवि कौन है? इसमें कविता का कवि जो है कवि नहीं दिया गया है। अगर बच्चा को याद रहता है तो लिख सकता है। इस हम बता देते हैं, इस पद्यांश के जो कवि है इसका नाम है सोहनलाल द्विवेदी। सेकंड क्वेश्चन का आंसर ख उत्तर, इस पद्यांश के कवि सोहनलाल द्विवेदी है, फिर पूर्ण विराम।
अब थर्ड क्वेश्चन, मोती की खोज कैसे होती है? मोती की खोज डुबकियां लगाकर होते हैं, डुबकियां लगाकर होती है। ग उत्तर, मोती की खोज डुबकियां लगाकर होती है। इसमें एक चीज और बताना है, देखिए पहले ह में बिंदु नहीं लगाए थे है में, लेकिन इसमें ही बिंदु लगाए। क्यों? क्योंकि ये बहुवचन है, इसलिए मोती की खोज एक वचन एक मोती के लिए नहीं ना होता है। जब मिलता है बहुत सारा मोती मिलता है, ये इसमें बहुवचन है, इसलिए बहुवचन जब सब यूज होगा तब इसमें है में बिंदु लगता है। ये एक जानकारी दिया जाता है इसमें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? कविता में हार का मतलब क्या है? कविता में ये जो कोशिश करने वालों की हार नहीं होता। हार मतलब क्या है? इसमें माला नहीं होगा। हार मतलब पराजय, निरस्त। देखिए उत्तर कैसे लिखा है, घ उत्तर, हार का मतलब पराजय है। ऐसे भी लिख सकता है, नहीं तो इसलिए हम ऑब्लिक लगाए। ऑब्लिक मतलब ये दोनों नहीं लिखना है, कोई एक, हार पराजय, ये आंसर लिखने से भी हो जाएगा। अब सिंधु, इसमें बिंदु नहीं है, सिंधु का पर्यायवाची शब्द लिखे। सिंधु का पर्यायवाची शब्द दूसरा, पर्यायवाची शब्द मतलब दूसरा और इसका वर्ड सेम मीनिंग होगा लेकिन दूसरा वर्ड होगा। तो सिंधु का पर्यायवाची शब्द होगा सागर। सागर मतलब भी सी और सिंधु मतलब सी, ओशन भी हो सकता है, तो उसका होगा महासागर। देखिए आंसर लिख लिया, सिंधु सागर। इस विषय में एक चीज और बोलना है, आपको ध्यान रखना है क्वेश्चन का नंबरिंग लिखने में, क ख क उत्तर ख उत्तर, ऐसे आपको क्वेश्चन का नंबरिंग भी साथ साथ में लिखना है। अगर ऐसे आप लिखते तो आपका आंसर लिखने के टाइम आपका थोड़ा सा टाइम बच जाएगा। जैसे हम लिखे हार पराजय, घ उत्तर हार पराजय, आपको पूरा आंसर हार का मतलब ये नहीं लिखना जरूरी होगा। फिर सिंधु सागर, इसमें आपको टाइम बहुत सेव हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे अपठित गद्यांश। गद्यांश क्या है? सुबह स्नान के बाद बाबा भारती के पांव रोज की तरह अस्तबल की ओर बढ़ गए। फाटक पर पहुंचकर उन्हें अपनी भूल का पता चला, वे वहीं रुक गए। सुल्तान ने बाबा भारती के पैरों की आवाज पहचान ली और वह हिनहिनाया।
पीछे वाला वीडियो में हम बताए थे क्वेश्चन मिलने के बाद क्वेश्चन रीडिंग करने के लिए 15 मिनट्स आपको मिलता है।
इसी टाइम में आपको अपठित पद्यांश, अपठित गद्यांश जो जो मिलेगा सबको क्वेश्चन पेपर में अंडरलाइन करके रखना है, क्योंकि आंसर शीट मिलने के बाद उत्तर को आप तुरंत तुरंत लिख सके। अब प्रश्न है।
सुबह स्नान करने के बाद बाबा भारती कहाँ गए? आंसर होगा सुबह स्नान के बाद बाबा भारती कहाँ गए? ना अस्तबल गए। सुबह स्नान करने के बाद आपको आंसर का अगर पता नहीं चलता है तो सीधा पूरा आंसर यहाँ तक लिख सकते हैं, लेकिन क्लास फाइव में हम नहीं बोलते हैं जो ऐसा पूरा लिखना होता है, आपको लिखना समझ समझ के लिखना है। तो आंसर आंसर होगा सुबह स्नान करने के बाद बाबा भारती कहाँ गए? ना अस्तबल फिर गए। सुबह स्नान करने के बाद बाबा भारती अस्तबल गए। सेकंड क्वेश्चन, घोड़ा क्यों हिन हिनाने लगा? घोड़ा सुल्तान ने बाबा भारती के क्यों ना बाबा भारती की पैरों की आवाज पहचान ली और वह हिन हिनाने लगा। तो क्यों मतलब सुल्तान मतलब घोड़ा है, तो इसलिए आपको घोड़ा फिर सुल्तान ने ऐसा नहीं लिखना है, आपको होगा घोड़ा फिर बाबा भारती के पैरों की आवाज पहचान ली और वह हिन हिनाने लगा। जो जो हम अंडरलाइन की है ऐसे लिखना है। ये ख क्वेश्चन का आंसर और ये अस्तबल क क्वेश्चन का आंसर, इसी तरह अंडरलाइन कर लेना है। उत्तर लिखकर बताया है। ख उत्तर, घोड़ा ने बाबा भारती के पैरों की आवाज पहचान ली और हिन हिनाने लगा।
इस वीडियो में बताया गया सारा ट्रिक्स अगर आपको अच्छा लगे तो दूसरों को शेयर कीजिए, क्योंकि दूसरों को भी मदद मिलना चाहिए। अगर नहीं अच्छा लगे तो क्यों नहीं अच्छा लगा और क्या करने से आपको अच्छा लगता, प्लीज़ सजेशन में बताइए। इसमें हम और ध्यान करेंगे और गौर करेंगे कि हमको क्या करना चाहिए। तो अंत में आपको धन्यवाद।